36 गड़ कॉंग्रेस में बदलाव की चर्चा के बीच स्वास्य मंत्री टीयस सेहंदिव का बड़ा बयान सामने आया है उन्हें लगता है कि प्रदीश संग्ठन में किसी भी तरह के तो बता दे यहाँ पर टीयस सेहंदिव का बयान सामने आया है जिसमें 36ड़ कॉंग्रेस में बदलाव की चर्चा की बीच स्वास्य मंत्री का एक बड़ा बयान सामने आया है उन्हें लगता है कि प्रदिश संगठन में किसी भी तरह के बदलाव की जरूरत तो नहीं है अंबिकापूर में मंत्री टीयस देव ने कहा कि कुछ सीनियर मंत्री इस बार 99 में से 75 सीटे जीतने की बात कर रहे है अगर इस्थिती इतनी अच्छी है तो संगठन में बदलाव अनशित समसे परी है उन्होंने सवाल उठाया है कि जब टीम अच्छा काम कर रही है तो बदलना क्यों सेहदेव ने कहा कि हार जीत की निकरता मिस्थिती में बदलाव सही होता है मगर यहां तो इस्थिती अच्छी है मंत्री मंडल में बदलाव पर सेहदेव ने कहा कि मुझे की जानकारी नहीं है हाई कमांड की उपर है कि चुनाव की क्या स्थिती को आक रहे है और पार्टी के भिट में बेस्ट क्या होगा कई लोगों का विचार होगा कि अब चेंज नहीं होना चाहिए कुछ लोग सोचेंगे कि भाई कुछ चेंज करके भी देखो अगर कहीं उससे और अच्छा हो सकता है मैंने तो कुछ सीनियर मंत्रियों को ये कहते हुए देखा कि इस बार तो 75 पार वाली बात है तो अगर सिती इतनी अच्छी है कि हम पिछले बार से भी ज़्यादा सीट जीत रहे हैं तो बदलाओ का ओचेत तो फिर समझ में नहीं आता अगर हम टाइट हैं कि हार जीत का संगर चल रहा है तो बदलाओ की बात समाने रूप से होती है अगर हम इतने विश्वस्त हैं और ये सभी कोई कहते हैं कि ने कॉंग्रेस की सरकार बन रही है और कुछ सीनियर लोग कहते हैं 75 पार तो फिर सब बढ़िया है जो टीम अच्छा काम कर रही है फिर बदलना क्यों